Friends, welcome to my channel learn with kiru. आज हम पढ़ेंगे स्ट्रेटेजिक इंटेंट के कुछ पार्ट्स। हमें पता है स्ट्रेटेजिक इंटेंट है वो एक ऑर्डर में चलता है जिसमें vision, मिशन, ऑब्जेक्टिव, गोल्स वगैरह आते हैं। तो हम इनको डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हमसे कोई पूछ ले कि vision क्या होता है, तो vision क्या होता है? vision होता है फ्यूचर से रिलेटेड। जैसे हम ये बोल देते हैं कि मेरा ये vision है, मतलब जो फ्यूचर से रिलेटेड होता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का vision होता है। एक जो vision होता है ना वो कैसा होता है, रियलिस्टिक होना चाहिए, क्रेडिबल होना चाहिए और अट्रैक्टिव होना। मतलब भाई कोई अगर हम किसी को बताएँ कि भाई मेरा vision ये है तो वो कैसा लगे, एक तो भाई ऐसा लगे हाँ भाई उसको हम अचीव कर सकते हैं, विश्वास लायक और अट्रैक्टिव हो, मतलब जिसकी तरफ सभी अट्रैक्ट हो, हाँ सोचा हाँ भाई मेरा vision भी इसकी तरह होना चाहिए था। तो जो vision होता है वो एक मेंटल परसेप्शन होती है, मतलब दिमाग के जो सोच होती है वो होती है of the kind of environment and individual and organization aspire to create within a broad time horizon and the underlying condition for the actualization of this perception. मतलब कि भाई किस प्रकार का इन्वायरमेंट एक इंडिविजुअल, एक आदमी, कोई भी व्यक्ति है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, सोच रही है क्रिएट करने की, ठीक है। तो इसके बेनिफिट्स वगैरह क्या आ जाते हैं, तो देखो बेनिफिट्स में बता रखा है कि जो हमारा vision होता है, अगर अच्छा vision होगा वो इंस्पायर करेगा हमें और एक्सीलरेट करेगा, मतलब अट्रैक्ट करेगा, रोमांचित करेगा। जो vision होता है वो रिप्रेजेंट करता है डिसकंटिन्यूटी, ए स्टेप फंक्शन है और एक jump ahead show that company knows what is to what is it to be, मतलब ये क्या होगी फ्यूचर में, क्या चाहती है वो, वो सब बताता है। गुड vision हेल्प करते हैं क्रिएट करने में कॉमन आइडेंटिटी वगैरह को, एक पर्पज़ की सेंस वगैरह को। जो गुड vision होते हैं वो कम्पिटिटिव होते हैं, ओरिजिनल होते हैं, यूनिक होते हैं, ठीक है। They make sense in the market place as they are practical. वो मतलब ऐसी सेंस क्रिएट कर देते हैं हर जगह कि हाँ भाई वो एक्चुअल में अचीव हो सकते हैं, वो प्रैक्टिकल फॉर्म में है। गुड vision है ना वो फोस्टर करते हैं रिस्क टेकिंग एंड एक्सपेरिमेंटेशन, मतलब वो हमें बढ़ाते हैं कि भाई हम ना रिस्क वगैरह ले सकते हैं, एक्सपेरिमेंट वगैरह कर सकते हैं। जो गुड vision है ना वो कैसे होते हैं, वो होते हैं लॉन्ग टर्म थिंकिंग के होते हैं, ठीक है। जो गुड vision होते हैं रिप्रेजेंट करते हैं इंटीग्रिटी वगैरह, ये ना जीनी होते हैं और मतलब जो लोग होते हैं उन, वो उनको यूज़ कर सकते हैं अपने बेनिफिट वगैरह के लिए। तो इस टाइप से हम कह सकते हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन का vision होता है ना वो उसकी इमेजिनेशन होती है फ्यूचर इवेंट्स के लिए, ठीक है। और उसके अकॉर्डिंग ऑर्गेनाइजेशन अपने आप को तैयार करती है। vision रिप्रेजेंट करता है वो सारे चैलेंजेस वगैरह जो ऑर्गेनाइजेशन फेस करेगी फ्यूचर में, क्योंकि vision रिलेटेड ही फ्यूचर से है तो फ्यूचर में उसके बेनिफिट्स वगैरह, फ्यूचर में क्या अचीव करेगी, फ्यूचर में क्या चैलेंजेस आएँगे, वो सब वो देख लेती है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत वो क्या देखती है कि what do we want to create, मतलब फ्यूचर में हम क्या क्रिएट करना चाहते हैं। vision रिप्रेजेंट करता है इमेजिनेशन फ्यूचर के इवेंट्स के बारे में और ऑर्गेनाइजेशन उसके लिए खुद को तैयार करती है। तो हमें पता है इसके एलिमेंट्स को रियलिस्टिक होना चाहिए, क्रेडिट बिलीवेबल होना चाहिए और अट्रैक्टिव होना चाहिए और फ्यूचर से रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। अगर हमसे कोई पूछ ले कि इसके फीचर्स क्या है, मतलब इसके क्या क्या नेचर है, क्या अपने आप में विशेषता रखता है, तो वो देखो ये ना डिस्क्रिप्टिव सेट ऑफ वैल्यूज़ होता है, मतलब अलग अलग प्रकार के वैल्यूज़ होते हैं, ठीक है, जो ना एक दूसरे मतलब डिवेट नहीं करते, डिवेट होता है डिवेशंस वगैरह, जो मतलब एक दूसरे से अलग नहीं होते, वंडर नहीं करते। जो कंपनी है वो एक्सप्रेस करती है अपने कोर पर्पज़ को, मतलब इंपॉर्टेंट पर्पज़ को, और इनलाइटन करती है जो भी टर्म्स वगैरह हैं जो हमारे सामने चैलेंजेस वगैरह क्रिएट करेंगे। एक टाइप से कहते हैं कि रोड मैप तैयार करता है हमारे लिए फ्यूचर का, कि रास्ते में क्या क्या रुकावटें हैं, क्या क्या फ़ायदे हैं हमारे लिए। जो कंपनी है वो एक विजनरी सिनेरियो वगैरह तैयार करके चलती है फ्यूचर का, और डिसाइड करती है कि उसे कौन कौन से एक्शंस लेने हैं, किन को कैसे इंप्लीमेंट करना है। vision है ना डेवलप किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन में शेयरिंग वगैरह के थ्रू, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन है उसमें vision को सभी के साथ शेयर वगैरह किया जाता है कि हम ये चाहते हैं इस टाइप से, ठीक है। तो इसमें एग्जांपल दे रखे Birla, Tata, Wipro, Hindustan Lever Limited हट सकता। अब हम इसका पढ़ते हैं कि जो vision है उसको डेवलप करने के लिए हम कौन कौन से स्टेप्स वगैरह फॉलो करते हैं, मतलब क्या प्रोसेस होगा इसका। और जो vision है तो देखो उनको डेवलप करते टाइम हमारे पास कौन कौन सी स्टेप्स होते हैं, तो, तो देखो सबसे पहले हम करते हैं कंडक्टिंग ए vision ऑडिट, कि मतलब हम पहली स्टेप यही होती है जब हम vision को डेवलप करते हैं कि हम ये कर, मतलब ये चेक करके चलते हैं कि हमारी करंट सिचुएशंस क्या हैं, मतलब हमारे पास कौन सी डायरेक्शंस है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन की क्या स्पीड है, मोमेंटम क्या है, ठीक है। क्योंकि जो vision होता है वो ऐसे नहीं बनता, उसके लिए हम हमारे सिचुएशंस वगैरह को एनालाइज करके चलते हैं। फिर आते हैं टारगेटिंग the vision, हम ना नैरो करके चलते हैं vision को, मतलब कि भाई हमारा जो भी vision है उसकी क्या क्या बाउंड्रीज होंगी, उसके सामने क्या क्या प्रॉब्लम्स आएंगी, क्या क्या लिमिटेशंस होंगी, वो सब देख के चलते हैं। फिर हम vision का कंटेक्स्ट एस्टेब्लिश करते हैं, मतलब आइडेंटिफाई करते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन का फ्यूचर इन्वायरमेंट कैसा है, और अगर हम जो vision सेट कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग कैसा इन्वायरमेंट होना चाहिए, हमें उसमें क्या क्या एडजस्टमेंट वगैरह करने की जरूरत, क्योंकि हमें पता है जो एक बिजनेस होता है वो अपने इन्वायरमेंट से बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। फिर हम डेवलप करके चलते हैं फ्यूचर सिनेरियो। सिनेरियो क्या होता है? सिनेरियो होते हैं फ्यूचर बिहेवियर जो एक इन्वायरमेंट का होता है, इसीलिए हमें ना उस पर ध्यान रखना चाहिए। हमें पता है कि भाई हम इन्वायरमेंट को सही से तो प्रिडिक्ट कर नहीं सकते, कभी भी कुछ भी हो सकता है, अनसर्टेन है वो, इसीलिए हम फ्यूचर का सिनेरियो वगैरह बना के चलना चाहिए कि हमारा इन्वायरमेंट कैसे बिहेव करेगा। डेवलपिंग the alternative vision, मतलब देखो हम सारी चीज़ें कर लेते हैं, इन्वायरमेंट वगैरह स्कैन कर लेते हैं, लेकिन हमें ना जो भी पॉसिबल विजन्स वगैरह हैं वो भी लेके चलने चाहिए कि अब तक हमारा जो हमने vision सेट किया वो फेल हो जाए तो हम दूसरे अल्टरनेट की हेल्प ले पाएँ। वो किसके अकॉर्डिंग डेवलप करना चाहिए? इन्वायरमेंट की सिचुएशंस वगैरह के अकॉर्डिंग। और फिर चूज द फाइनल vision, जो अल्टरनेटिव विजन है उनको इवेलुएट वगैरह किया जाता है इन्वायरमेंटल वेरिएबल के रिस्पेक्ट में और ऑर्गेनाइजेशनल वेरिएबल के रिस्पेक्ट में, और फिर उस vision को सिलेक्ट किया जाता है जो हमारे डिमांड के अकॉर्डिंग हो, मतलब जो हमारे इन्वायरमेंटल और जो हमारे ऑर्गेनाइजेशनल दोनों चीज़ों को ध्यान में रखे, इन्वायरमेंट फैक्टर्स वगैरह के अकॉर्डिंग हो, उसके चैलेंजेस वगैरह को फेस करने में हेल्प करे, और जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके ऑब्जेक्टिव वगैरह को अचीव करने में हेल्प करे। तो ऐसा vision होना चाहिए। अब हम पढ़ते हैं मिशन के बारे में। मिशन क्या होता है? मिशन होता है मतलब जो आज पर फोकस करे, जो आज से रिलेटेड है, जिसका मेन पर्पज़ ये होता है कि आज हम क्या हैं, ठीक है? ज़्यादातर जो ऑर्गेनाइजेशन है वो डिफाइन करती है existence and significance in the form of their mission statement मतलब अपनी मिशन स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग अपने अस्तित्व को, अपनी इंपॉर्टेंस वगैरह को डिफाइन करती हैं। जो मिशन होता है वो डिफाइन करता है फिलोसॉफी मतलब that what in the firm in reality मतलब फर्म वास्तव में क्या है और what is want to do वो वास्तव में करना क्या चाहती है, ठीक है? ये इंटरप्रन्योर्स वगैरह के द्वारा स्ट्रेटेजीज वगैरह के द्वारा डेवलप और सेट की जाती है। एक टाइप से कहें तो ये सर्व करता है as a statement to outsiders outsiders के लिए एक स्टेटमेंट की तरह होता है और इनसाइडर जानते हैं कि कंपनी एंड कंपनी वो किस पॉइंट ऑफ़ मतलब किस पॉइंट पर स्टैंड कर रही है, उसके गोल्स वगैरह क्या हैं, वो सब। तो देखो, इसने बताया कि जो रॉबिन्सन था, उसके पॉइंट ऑफ़ व्यू में मिशन डिस्क्राइब करता है the product market technological area of emphasis for the business जो रिफ्लेक्ट करता है वैल्यूज़ को प्रायोरिटीज़ को और स्ट्रेटेजिक डिसीज़न मेकर ठीक है, जो कंपनी का मिशन होता है वो फंडामेंटल होता है यूनिक प्रोसेस होता है। हमें इतना क्लियर नहीं होता, लेकिन इतना समझ सकते हो कि ये हमारा आज से रिलेटेड होता है, आज पर फोकस करके चलता है, जबकि जो हमारा vision था वो फ्यूचर ओरिएंटेड होता है। जो हमारा मिशन होता है वो हम ना मतलब चेंज कर सकते हैं सर्कमस्टांसेस वगैरह के अकॉर्डिंग। जो ऑर्गेनाइजेशन का मिशन होता है, पर्पज़ होता है, वो इरेलीवेंट हो जाता है लॉन्ग रन में। ये बात भी सही है कि भाई आज हमने मिशन सेट किया और फ्यूचर में चेंज आ गए लॉन्ग रन में तो वो इरेलीवेंट हो जाता है, उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाती, क्योंकि हमें उसके अकॉर्डिंग हमारे मिशन में बदलाव करना पड़ेगा। तो फीचर्स क्या हैं? It is defined in term of benefits के टर्म में डिफाइन कर सकते हैं जो मतलब फर्म देती है सोसाइटी को। ये स्पेसिफाई करता है बेसिक रीज़न, मतलब भाई क्यों एग्जिस्ट कर रहा है, उसकी लिमिटेशंस वगैरह ऑर्गेनाइजेशन के लिए। जो मिशन होते हैं, पर्पज़ होते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब कंप्रीहेंसिव होते हैं, डिटेल स्टेटमेंट्स होती हैं जो हमारे ऑब्जेक्टिव गोल्स और स्ट्रेटजीज का एक बेस होते हैं, मतलब इन मिशंस के बेस पे ही हम इनको बनाते हैं। ये शो करता है फिलोसफी वगैरह, वैल्यूज़ वगैरह, करेक्टर वगैरह, प्रिंसिपल वगैरह ऑर्गेनाइजेशन के। जो मिशन होता है वो एक स्टेटमेंट होती है जो डिस्टेंस मतलब डिफरेंस करती है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है, अदर ऑर्गेनाइजेशन से, क्योंकि अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के अपने अपने मिशंस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो अपनी प्लानिंग वगैरह करती है, स्ट्रेटेजीज बनाती हैं। अब आती है मिशन स्टेटमेंट। तो मिशन स्टेटमेंट क्या होता है? डिस्क्रिप्शन होता है ऑर्गेनाइजेशन के मिशन का, मतलब एक स्टेटमेंट होती है, एक टाइप से एक डॉक्यूमेंट सा होता है जिसमें ऑर्गेनाइजेशन अपने जो भी ऑब्जेक्टिव वगैरह हैं, अपनी स्ट्रेटेजीज वगैरह उनको डिक्लेयर करती है, उनको बताती है। ये डिक्लेरेशन है ऑर्गेनाइजेशन के रीजन फॉर एग्जिस्टेंस का, क्यों क्यों एग्जिस्ट कर रही है। जो मिशन होता है ना ऑर्गेनाइजेशन का, वो हमें केयरफुली डिफाइन करना चाहिए। ये जो स्टेटमेंट होती है ऑर्गेनाइजेशन के जो भी मेंबर्स वगैरह होते हैं उनको क्या इन्फॉर्मेशन देती है कि भाई कंपनी की क्या क्या फिलोसॉफी है, उसका करेक्टर वगैरह, उसकी इमेज वगैरह ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है। और विच गवर्न their behaviour, जो उनके जो बिहेवियर वगैरह होते हैं उनको गवर्न करता है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है।
एक टाइप से कहे तो पर्पज, इमेज, करेक्टर वगैरह भी डिफाइन करती है ऑर्गेनाइजेशन का। जो मिशन स्टेटमेंट होती है वो लॉन्ग रन vision के ऊपर बनानी चाहिए, ताकि मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन अपने अचीव करने की सोच रही है फ्यूचर में, ठीक है। एक टाइप से कहते हैं यूनिक एम होता है। अब बात आती है जो मिशन स्टेटमेंट होती है उसमें तीन के एलिमेंट्स होते हैं। एक तो हिस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन की, एक ऑर्गेनाइजेशन की जो भी एबिलिटी वगैरह है वो, और एक ऑर्गेनाइजेशन का इन्वायरमेंट। तो कहता है कि जो हिस्ट्री है, कहता है कि हर ऑर्गेनाइजेशन है ना वो मैन्युफैक्चरिंग भी हो सकती है, सर्विस भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, बड़ी मतलब लार्ज स्मॉल हो सकती है, प्रॉफिट से रिलेटेड भी हो सकती है, नॉन प्रॉफिट मोटिव से भी हो सकती है। तो जो उसकी हिस्ट्री होती है ना, मतलब ऑब्जेक्टिव वगैरह की क्या ऑब्जेक्टिव था, कैसी पॉलिसीज़ थी, आ, क्या उसने अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा किया था, मिस्टेक्स क्या थी, तो इन सभी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह होती है, ठीक है। क्योंकि जब मिशन बनाते हैं ना ये सब हम पीछे जो भी एक ऑर्गेनाइजेशन की सिचुएशन थी वो हमें ध्यान में रखनी चाहिए। फिर बात आती है उसमें क्या क्या एबिलिटीज़ वगैरह हैं। तो जब एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर बहुत सारी एबिलिटीज़ होती हैं, ठीक है, मतलब वो क्या सबसे अच्छा कर सकती है। देखो मिशन हमें पता है हर ऑर्गेनाइजेशन का डिफरेंट डिफरेंट होता है, ऐसे ही हर ऑर्गेनाइजेशन की एबिलिटीज़ भी अलग हो सकती है, मतलब वो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के कंपेयर में खुद कितना अच्छा कर सकती है, तो हमें वो सब भी ध्यान में रखना चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन का इन्वायरमेंट, ऑर्गेनाइजेशन को डिफाइन करना चाहिए, आइडेंटिफाई करना चाहिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या क्या थ्रेट्स हैं जो इन्वायरमेंट उसके सामने पोज कर रहा है। कि एलिमेंट्स मिशन स्टेटमेंट के एक तो स्पेसिफिकेशन होता है प्रोडक्ट वगैरह का, ठीक है, जो भी प्रोड्यूस किया जा रहा है, सर्विसेज वगैरह का जो दी जा रही है, मार्केट और customer group to be serve and type of technology use, मतलब मार्केट और कस्टमर को किस प्रकार की सर्विस प्रोडक्ट वगैरह दिया जा रहा है, किस प्रकार की टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है। ये प्राइमरी कंसर्न होता है सर्वाइवल के लिए, डेवलपमेंट के लिए, प्रॉफिटेबिलिटी में, मतलब मेन चिंता का कारण हो जाता है ये। जो ऑर्गेनाइजेशनल फिलोसॉफी होती है in term of basic belief, values, attitude and aspiration, वो सब होता है। और मैनेजमेंट स्टाइल वगैरह है ना, उसको भी हम प्रेडिक्ट यूज़ कर सकते हैं, मतलब ऐसा होना चाहिए जो हैबिचुअल हो, एक्सपीरियंस किया गया हमने, ठीक है। अब एक मिशन स्टेटमेंट अगर अच्छी करनी है तो क्या क्या फीचर होने चाहिए। एक तो प्रिसाइज हो, मतलब एग्जैक्ट फॉर्म में हो, जो भी आउटकम्स वगैरह हैं, मेजरेबल टर्म्स में हो, स्पेसिफाइड हो, मतलब डाटा वगैरह सब कुछ डिफाइन वगैरह किया हो, कंसिस्टेंट होनी चाहिए इन्वायरमेंट के द्वारा, ठीक है। एक डिस्क्रिप्शन होना चाहिए कि ऑर्गेनाइजेशन की जो एक्टिविटीज़ वगैरह हैं वो कैसे लीड कर रही हैं डिजायर आउटकम्स वगैरह को, हारमोनी वगैरह एस्टैब्लिश करनी चाहिए पॉलिसीज़ वगैरह के साथ, प्रोसीजर्स के साथ, प्लान के साथ जो भी अप्लाई किया गया ऑर्गेनाइजेशन में। ये एक इंटीग्रेशन होता है, मतलब एक लिंक होता है मेजर कंपोनेंट्स का ऑर्गेनाइजेशन के, और अटेनेबल होनी चाहिए, मतलब ऐसा मिशन वगैरह एस्टैब्लिश करो जो हम अटेन वगैरह कर पाए, रियलिस्टिक हो। फिर फीचर्स क्या है मिशन स्टेटमेंट के, तो देखो market focus rather than product, मतलब जो मिशन स्टेटमेंट मतलब जो हमारा मिशन है ना वो मार्केट पर फोकस करे, ना कि प्रोडक्ट वगैरह पे, ठीक है। जो मिशन स्टेटमेंट है उसका फोकस होना चाहिए ब्रॉड क्लास ऑफ नीड्स पर, ठीक है, जो मतलब ऑर्गेनाइजेशन समझना चाहते हैं। एक बिजनेस है not desired by company, company के नेम से, उसके स्टेटस वगैरह से लोग उसको पसंद नहीं करते, बल्कि वो कस्टमर को कितना सेटिस्फाई कर पाता है, जो प्रोडक्ट सर्विस कस्टमर उसकी बाय कर रहे हैं उससे सेटिस्फाई होता है, ठीक है। तो एक बिजनेस का मेन एम होता है कस्टमर को सेटिस्फाई करना, उसका मिशन क्या होता है, कस्टमर को सेटिस्फाई करना। दूसरा है जो मिशन स्टेटमेंट है, मतलब जो हमारे मिशन होते हैं वो कैसे होने चाहिए, अचीवेबल होने चाहिए, मतलब फिजिबल होना चाहिए, जिनको हम अचीव वगैरह कर पाए, ऐसे ना हो जिनको हम अचीव ना कर पाए, समझ ही ना पाए। तो मिशन स्टेटमेंट इंडिकेट करता है अचीवेबिलिटी विद हाई परफॉर्मेंस ये मतलब रियलिस्टिक होने चाहिए, फिजिबल होने चाहिए, जिनको हम अचीव कर पाएँ प्रैक्टिकल फॉर्म में भी, ठीक है। तो मिशन स्टेटमेंट कैसे होने चाहिए? अचीवेबल होने चाहिए, मोटिवेशनल होने चाहिए। जो मिशन स्टेटमेंट होते हैं वो गाइड करें अपने एम्प्लॉयज़ को, मैनेजर, कस्टमर वगैरह को, जो अलग अलग जगह पे स्प्रेड हो रखे हैं, ठीक है। डिफाइन करें मिशन वगैरह, उन्हें एक सेंस दे कि भाई हाँ उन्हें अपने ऑब्जेक्टिव वगैरह को अचीव करना है, मोटिवेट करें उन्हें। प्रिसाइज और स्पेसिफिक हो, मतलब जितनी भी डिटेल इन्फॉर्मेशन वगैरह वो हो, डायरेक्शन वगैरह दे, गाइडलाइंस वगैरह दे मैनेजमेंट को, और क्लियर टर्म्स में होनी चाहिए, मतलब कोई भी कन्फ्यूजन वगैरह नहीं होनी चाहिए। जो डायरेक्शन है, गाइडलाइंस वगैरह बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अगर कन्फ्यूजन क्रिएट होगी तो रिजल्ट्स भी कन्फ्यूजिंग होंगे। डिफरेंट होनी चाहिए जो अदर सिमिलर ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। मतलब जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है मार्केट में, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स है कस्टमर्स के, डिफरेंट डिफरेंट जो टेक्नोलॉजी वगैरह यूज़ कर रहे हैं, उनके लिए कहता है कि जो मिशन स्टेटमेंट है वो अलग अलग होनी चाहिए। Indication of major component of strategy and objective, मतलब ये इंडिकेट करे जो भी मिशन स्टेटमेंट है वो ब्रॉड होती है, विदाउट लुकिंग टू, मतलब डिटेल्स नहीं देखेंगे तो ये बहुत बड़ी है, तो इसीलिए ऑब्जेक्टिव स्ट्रेटजीज वगैरह के अकॉर्डिंग बनानी चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग हमारे मिशन स्टेटमेंट बेस होनी चाहिए। अब बात आती है मिशन स्टेटमेंट में क्या क्या कंटेंट शामिल होते हैं, क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं। तो देखो ऑर्गेनाइजेशन की सेल्फ कंसेप्ट, ऑर्गेनाइजेशन की फिलोसॉफी, ऑर्गेनाइजेशन की image, long term objective, nature of business, इन्हीं को पॉइंटों में एक्सप्लेन कैसे कर रखा है। देखो जो कंपनी का प्रोडक्ट है, सर्विस है, उससे रिलेटेड होनी चाहिए मिशन स्टेटमेंट, उस वो सब बताया होता है उसमें। जो मार्केट है, कस्टमर वगैरह है कंपनी का, जिनको वो सर्व कर रहा है उनके बारे में, टेक्नोलॉजी जो टेक्निक्स वगैरह, प्रोसेस वगैरह प्रोड्यूस करने के लिए गुड्स एंड सर्विस यूज़ करे, ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव वगैरह कि भाई वो कस्टमर को सेटिस्फाई करना चाहता है, प्रॉफिट कमाना चाहता है, किस प्रकार का ऑब्जेक्टिव है, ऑर्गेनाइजेशनल फिलोसॉफी वगैरह, जो बेसिक बिलीफ हैं, वैल्यूज़ वगैरह हैं जो गाइड कर रही हैं, सेल्फ कंसेप्ट जो स्पेसिफाई करते हैं कंपनी के व्यू को, इंप्रेशन को, पब्लिक में उसकी इमेज, मतलब भाई किस प्रकार के वो सब। तो ये होते हैं एक मिशन स्टेटमेंट के कंटेंट वगैरह, ठीक है। फंक्शंस क्या है मिशन स्टेटमेंट के, तो ये डिफाइन करे कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या है, वो मतलब क्या चाहती है, मतलब जो मिशन स्टेटमेंट वो लिमिटेड होनी चाहिए ताकि मतलब जो वेंचर्स हैं उनको एक्सक्लूड वगैरह किया जाए, जो ब्रॉड इनफ होनी चाहिए, मतलब ऐसे होने चाहिए भाई देख जो हमें क्लियर कर दे कि हमारा पर्पज़ क्या है, मिशन क्या है, बल्कि बिना बात की जो चीज़ें हैं वो उसमें इन्वॉल्व वगैरह नहीं होनी चाहिए। Should distinguish a given organisation, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन को दूसरी से अलग करे, एक फ्रेमवर्क वगैरह सेटअप करके चले ताकि हम इवेलुएट कर पाएँ करंट एंड प्रोस्पेक्टिव एक्टिविटीज़ को, मतलब फ्यूचर में कौन सी हो सकती हैं। ये स्टेट करे सुफिशिएंटली कि मतलब क्लियर टर्म में हो, अंडरस्टूड कर सके। रोल क्या है मिशन स्टेटमेंट का भाई, मतलब क्यों बनाते हैं, तो ये ईजिली हमारी हेल्प करती है स्ट्रेटेजिक एक्शंस वगैरह को सही डायरेक्शन में डिसाइड करने में, ये हेल्प करती है ऑर्गेनाइजेशन की क्लेरिफाई करने में जो इसकी एस्पिरेशंस हैं, सोच वगैरह हैं शेयर होल्डर वगैरह के लिए, ठीक है। ये हेल्प करती है इंटीग्रेट करने में ऑर्गेनाइजेशन को इसके इन्वायरमेंट के साथ और सुटेबल एक्शंस वगैरह लेने में। ये हेल्प करती है जोड़ने में अलग अलग सब सिस्टम्स को, ये कन्वे करती है क्लियर मीनिंग ऑर्गेनाइजेशन का आउटसाइडर्स को। अब हम पढ़ते हैं बिटवीन vision and mission. तो vision होता है वो फोकस करता है फ्यूचर पे, मतलब टुमारो जो आने वाला है, और मिशन, मिशन मतलब जो फोकस करता है वो हमारे आज पे फोकस करता है, ठीक है।
तो अब हम एक एक करके इनके डिफरेंसेस पढ़ेंगे। तो vision क्या है? vision बोलता है what do we pursue मतलब कि फर्म क्या चाहती है, क्या मतलब फ्यूचर में क्या चाहती है, वो क्या बनना चाहती है। जबकि मिशन होता है what do we stand for मतलब किस, अभी हम किस पोजीशन में स्टैंड वगैरह कर रहे हैं। जो vision स्टेटमेंट होती है वो ब्रीफ में होनी चाहिए, जबकि जो मिशन स्टेटमेंट होती है वो हमारी vision स्टेटमेंट से तो लंबी होती हैं, क्योंकि इसमें इससे ज़्यादा डाटा होता है। जो vision स्टेटमेंट होती है वो इन डिपेंड मतलब ज़रूरी नहीं है बनाए, डिस्पेंसेबल होती हैं, वो डिपेंड करता है कि अगर भाई हमारा मिशन क्लियर होगा तो ज़रूरी नहीं हम vision बनाएँ। ये ज़रूरी होते हैं मिशन स्टेटमेंट बनाना। vision स्टेटमेंट में कहता है कि ये चेंज हो जाती हैं जैसे जैसे भाई लॉसेज वगैरह होते हैं वो सब, जबकि ये रेयर ये चेंज होती हैं, ये रिलेटेड होते हैं फ्यूचर के साथ और ये होती है मतलब आज के ऊपर फोकस करते हैं। क्योंकि देखो मिशन वैसे देखें तो क्यों चेंज नहीं होता, आज एक स्कूल एस्टेब्लिश उसका मेन मोटिव है कि बच्चों का अच्छी एजुकेशन देना, तो क्या उसका मोटिव उसका मिशन चेंज हो जाएगा? नहीं, वही रहता है। बहुत रेयर सिचुएशन होती है जब चेंज होता है। vision है डिस्क्राइब करता है टू वेयर द कंपनी और organisation of they will be going in future, मतलब फ्यूचर में कहाँ जाना चाहती है, कौन सा मिशन फुलफिल करना चाहती है। जबकि मिशन स्टेटमेंट डिस्क्राइब करते हैं कि फॉर्म क्या है रियलिटी की, कि वो क्या चाहती है, ये किस प्रकार के क्वेश्चंस को लेके चलता है। What do I want to be, मतलब मैं क्या चाहता हूँ, क्या बनना चाहता हूँ फ्यूचर में। What do we want to go, मतलब मैं कहाँ जाना चाहता हूँ। जबकि मिशन में होता है who are you, तुम कौन हो, why are you, तुम यहाँ क्यों हो, और वाई डू वी एग्जिस्ट, मतलब तुम क्यों एग्जिस्ट कर सकते हो। इसका मेन फोकस होता है स्टेक होल्डर, मतलब एक्सटर्नल, और इसका कंपनी पर फोकस होता है मतलब इंटरनल। ये फ्लेक्सिबल हो सकती है, vision चेंज हो सकता है, जबकि टाइमलेस होता है, मतलब बहुत कम ही सिचुएशन में चेंज होती है। ये लाइक मतलब इट इज़ लाइक डेस्टिनेशन, मतलब एक डेस्टिनेशन की तरह होती है, मतलब एक पाथ जहाँ पे हमें पहुँचना है, ये एक रास्ता होता है जो मतलब जो हमें बताता है कि भाई क्या क्या डिफिकल्टीज है, क्या ऑब्जेक्टिव हैं, क्या क्या स्टेप वगैरह फॉलो करने हैं। तो यहाँ पे हमारा vision और मिशन पे पूरा टॉपिक ख़त्म होता है। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, और बीच में थोड़े ब्लर वगैरह हो जाता है आ, उसके लिए सॉरी, और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसी लगी ये video. Thank you, like subscribe share.